हाउस रेंट अनाॉंस मकान किराया बत्ता कुछ नियोक्ता अपनी करमचारियों को मकान किराया बत्ता देते हैं ऐसा बत्ता नियम 2A के अंतरगत नियम 2A के अंतरगत नियम 2.1 के अंतरकर दी गई सिमाउं तक आयकर से मुक्त है यदि बता इस नियम में दी गई सिमाउं से अधिक है तो जितना अधिक होता है उतना वेतन में जोड़ दिया जाता है निमलिकित राशियों में से जो राशी कम होती है वह है मकान किराया बता की कर्मुक्त राशी होती है तो जो टेक्स फ्री जो अमाउंट है वो इन तीनों का जो मीनिमम है वो राशी होगी जिसमें पहला है एक्चुल हाउस रेंट अलाउंस रेसेवड बाई दे एसेसे इन रेस्पेक्ट अफ दे रिलेवेंट पीरियड समधित अवदी के लिए प्राप्त मकान किराया बता तो जो अवदी है उस अवदी में कितना जो राशी प्राप्त हुई है रेंट रेसेवड हुआ है उसकी सेकेंड में देखिये सेकेंड में दो हैं कंडिशन्स इसमें फर्स्ट इफ दे हाउस इस सिचुएटे इन कलकत्ता, मुंबई, डेली एंड चैन्ने येंड फिप्टी परसेंट अफ चैलेरी एंड एड अट अधर प्लेस 40 परसेंट अफ दे सेलेरी दू तो दे एसेसे इन दे रिलेवेंट पीरियट यदी मकान, कलगत्ता, बंबई, मद्रास, दिल्ली में से किसी भी स्थान पर स्थित होने की दसामें संबंधित अवधी के वेतन का 50 परसेंट और यदी अन्नी किसी स्थान से संबंधित है तो सेलेरी का 40 परसेंट थर्ड, रेंट पेड इन एक्सेस अवधी के वेतन के 10 परतिशत से अधी की किराय की रूप में वियाई की गई राशी अर्थात चुकाया गया किराया माइनस दस परसेंट तो दस परसेंट जो सेलेरी है उससे अतिरिकती कितना किराया ऐसे सी दोरा चुकाया गया है तो 10 परसेंट सेलेरी से जो एक्सेस में किराया चुकाया है वो रासी तो इन तीनो राशियों में से जो राशी मिनिमम होगी उप्रोक्त तीन राशियों में से जो राशी कम होगी वह राशी कम चारी को प्राप्त वास्त्वी के किराय बत्ते के रूप में गटा दी जाएगी तो इसका discount मिल जाएगा और जो रकम sense रहेगी जो balance amount होगा उसे taxable income में include कर लिया जाएगा यदि उप्रोक्त तीनों राशियों में सबसे कम वाली राशी रिनात्मक हो जैसे third condition में minus में आ सकता है तो इस condition में संपुन जो salary है वो taxable होगी यहाँ पर जो salary है उससे मतलब है basic payment मूल वेतन कर्मुक्त किराई की बत्ते की गणना के लिए दूसरे बत्ते और अनुलाब को सामिल नहीं किया जाता है तो कर्मुक्त किराई बत्ते की गणना करने के लिए इसे वेतन में include कर लिया जाता है तो महेंगाई बत्त को इसमें include किया जाएगा सरकारी कर्मचारी की रसा में महेंगाई बत्ते को किराई बत्ते का कर्मुक्त बाग मालूम करने के लिए वेतन में सम्मिलिक किया जाएगा तो जो dealings announce da तो उसको include करेंगे तो basic pay plus da कर्मेंट कर्मचारी के लिए include किया जाएगा किया जाएगा